हलो स्टूडेंट्स आर्शाई एजोपके ओनलाइन टुटोरियल में आपका स्वागत है स्टूडेंट्स अभी तक हम सेकेंड ओर डेरिवेटिव डिसकस कर रहे थे उस और उनमें भी कुछ कोशन्स हमने डिसकस किये थे कुछ सिंपल कोशन्स आज हम नेक्स्ट कोशन पर मू स्टूडेंट्स सबसे पहले हम यहां से स्टार्ट करेंगे युञ करेंगे तो क्या करेंगे आपे टेकिंग डेरिवेटिव with respect to x both side तो क्या हो जाएगा यह तो students dy by dx हो जाएगा और यहाँ पर भी इसके आगे क्या लग जाएगा d by dx of sin inverse x का whole square अब यहाँ पर देखो next step dy by dx is equal to यहाँ पर क्या जाएगा देखो इसको x मान लेंगे तो क्या बन जाएगा यह 2x तो x की value क्या है 2 into sin inverse x into d by dx of क्या हो जाएगा आपका sin inverse x हो जाएगा अब इसका जो derivative है वो आपको पता है standard formula है directly है तो dy by dx is equal to 2 sin inverse x into में इसका जो derivative होगा वो 1 upon 1 minus x square का under root यह हो जाएगा students अब यहाँ पर देखे students हमें प्रूफ क्या करना है हमें से यह माइंड में रखिए कि हमें यह प्रूफ करना है इसका मतलब यह जो है अगर इसको हम इधर multiply कर लेंगे तो कोई problem नहीं है हमें तो इसको हम इधर multiply कर लेंगे तो next step क्या बन जाएगा 1 minus x square का under root into dy by dx is equal to two sine inverse x यहां तक आ गया है अब देखो फिर से हमें इसका क्या करना पड़ेगा derivative करना पड़ेगा क्योंकि d2y upon dx square लेके आना है हमें तो टेकिंग derivative अगें टेकिंग derivative विद रेक्सपेक्ट टू एक्स तो यहां अब यहां पर देखिएगा अगर इसका दुबारा से derivative लेंगे तो देखो दोनों तरफ क्या लग जाएगा आपका d by dx और यह क्या हो जाएगा आपका वन माइनिस x square का अंडरूट इंटू dy by dx इसका derivative निकालेंगे साथ में कि इधर क्या बच गया है यह तो आपका क्या होगा बाहर आ जाएगा टू इंटू डी बाई डी एक्स ओफ साइन इन्वर्स से एक्स हो जाएगा अब यहां पर देखे स्टूडेंट से एक यानिक एक फंक्शन तो क्या है वन माइनिस x स्कॉयर का अंडरूट और दूसरा फंक्शन डी य बाई डी एक्स से इसका डेरिवेटिव करेंगे तो फंक्शन इन्टू सेकिंड फंक्शन वाले मैथड से हो जाएगा और इसका तो हमें इस्टेंडर फॉर्मॉला आता ही है तो यहां पर जो नेक्स स्टेप आएगी वह क्या है इसको फंस्ट मान लेंगे तो यह बाहर आ जाएगा वन माइनिस x स्कॉयर का अंडरूट यह और इसका डेरिवेटिव क्या हो जाएगा d2y upon dx स्कॉयर फिर प्लस अब हम इसको dy by dx को बहार रखेंगे dy by dx और इसका जो डेरिवेटिव करेंगे तो क्या हो जाएगा रूट एक्स का डेरिवेटिव वन बाई टू रूट एक्स होता है तो यहां पर वन बाई टू रूट एक्स क्या है यहां पर वन माइनिस एक्स स्कॉाइर इंटू डी बाई डी एक्स ओफ किसका हो जाएगा वन माइनिस x x square का तो यहां पर 1-1 x square का dy dx अगर करेंगे तो क्या हो जाएगा माइनिस का 2x इधर यह आपका 2 चली रहा है sin inverse x का derivative हमें पता है क्या होता है 1 upon 1-1 x square का under root होता है यह बन गया students अब देखें यहां पर 1-1 x square divide में है तो क्या करेंगे इसको इधर multiply हम कर सकते हैं तो इधर multiply करेंगे तो देखो यह इससे multiply होके क्या हो जाएगा 1-1 x square into d2y upon dx square पिलस यहां पर देखो यह 2 से यह 2 cancel हो गया है और यह minus है तो इस minus को हम बाहर ले लेंगे minus x upon 1-1 x square का under root तो यह उपर आएगा इधर multiply करेंगे तो यहां पर 1-1 x square का under root यह दोनों आपस में फिर से cancel हो जाएगे और इधर क्या बच जाएगा इंटू में dy by dx is equal to 2 अब हमें क्या करना होगा इस 2 को इधर लेके आना पड़ेगा और क्या बचा हुआ है वो हम लिख देंगे 1-1 x square into में d2y upon dx square minus का यहां पर देखो क्या बचा हुआ है students यहां पर बचा हुआ है x upon 1 sorry x into dy by dx और यह 2 भी धर आ करके क्या हो जाएगा minus का हो जाएगा तो is equal to 0 अब यहां पर देखी हमें प्रूफ क्या करना था यही पार्ट प्रूफ करना था जो हमारा हो हो चुका है तो इसका मतलब है यह जो है आपका यह आपका आंसर हो गया है हम यहां पर कह देंगे कि यह हमारा प्रूफ हो गया है समारा next question है if x is equal to a cos cube theta और y is equal to a sin cube theta देन हमें प्रूफ कर यह जो find करना है d2y upon dx square find करना है वो भी at x is equal to pi by 4 के उपर तो यहां पर देखो students यह जो question आपको दिख रहा है यह x किस में है theta में यानि कि x में यह जो function है वो theta के terms में इसका मतलब theta क्या यहां पर parameter है यहां पर भी parameter है तो parametric equations जब हमने solve की ती या फिर parametric equations का dy by dx निकाला था उसी method से dy by dx हम निकाल लेंगे तो सबसे पहले क्या लेंगे यहां से यहां पर x is equal to start करेंगे x is equal to और हमारे पास क्या है a cos cube theta तब हम इसका किसके respect में derivative कर सकते हैं ठीटा के respect में derivative कर सकते हैं तो यहां पर क्या निकालेंगे हम taking derivative with respect to theta तो dx by d theta हमारे पास आ जाएगा गू क्या हो जाएगा देखो ए बाहर आ जाएगा और इसका d by d theta of cos theta की power कितनी लिख सकते हैं इसको इस तारीके से लिख सकते हैं अब x cube है तो क्या हो जाएगा इसका derivative इसका derivative हो जाएगा यह तो बाहर ही चल रहा है यहां पर 3 cos square theta into cos theta का जो derivative होगा वो क्या हो जाएगा cos theta का derivative minus sin theta यह हो जाएगा तो हमारे पास जो value आएगी dx by d sorry theta है यह t नहीं है theta is equal to 3a cos square theta और यहां पर into में sin theta और यह जेखो minus को हम आगे ले लेंगे तो हमारे पास value निकल के आगी है इसको हम equation number 1 दे सकते हैं dx by d theta हमने निकाल लिया है अब क्या करेंगे यहां पर y को उठाएंगे तो y से भी dy by d theta हम निकालेंगे तो यहां पर देखो ना हो y is equal to क्या given है a sin cube theta अब हम इसका derivative लेंगे with respect to theta तो क्या हो जाएगा dy by d theta is equal to यहां पर देखिए यह आपका बहार आ जाएगा और यहां पर d by d theta of sin cube theta यह हो गया है अब इसका derivative क्या होगा वो आपने बहुत अच्छे से सीखा हुआ students dy by d theta is equal to a into देखो यहां पर क्या हो जाएगा यह 3 बहार 3 into sin square theta और sin theta का जो derivative होगा वो क्या होगा वो हो जाएगा आपका cos theta यह बन गया है dy by d theta अब आपको पता है यहां पर यह दोनों dx by d theta यहां से हम dy by d theta निकालेंगे तो यहां पर देखो dy by d theta is equal to dy by d theta क्या है यह रहा आपका 3a sin square theta into cos theta यहांने कि 3a sin square theta into cos theta और आपके पास जो dx by d theta है उसकी value क्या है यह है आपके पास यह रही तो यहां पर minus 3a cos square theta into sin theta तो यहां पर कुछ term आपकी cancel हो जाएगी कि sin theta से sin theta cancel होगी cos theta से cos theta और 3a से 3a बाकिए क्या बच गया आपका dy by dx is equal to जो है वह उपर देखो sin theta बचा हुआ है और नीचे minus cos theta तो sin theta बट्टे में minus cos theta क्या हो जाएगा minus का 10 theta यह हमारे पास बच गया है dy by dx की value अब हमें पता है हमें निकालना क्या है d2y upon dx square निकालना है तो इस equation का हम derivative लेंगे with respect to theta यानि की taking derivative derivative with respect to sorry x ले लेते हैं x के respect में ही लेंगे तो यहां पर क्या हो जाएगा d2y upon dx square और यहां पर देखो minus बाहर d by dx of 10 theta 10 theta का हम derivative निकालेंगे x के respect में यह ध्यान रखने वाली बात है तो क्या हो जाएगा माइनिस तो बाहर है 10 theta का जो derivative होता है वो क्या होता है सैक स्कुआयर theta अब आपको पता है theta का x के respect में derivative निकालेंगे तो क्या हो जाएगा d theta by dx अब इसकी value हमें यहां पर रखनी पड़ेगी बाकि तो हमारे निकल चुका d2y upon dx square तो आपको पता है student d theta by dx की value कहां से निकलेगी यहां पर देखिए starting में dx by d theta है अगर यहां से इसको हम उल्टा कर दे equation number 1 से d theta by dx का निकाले तो क्या हो जाएगी यह उल्टा हो जाएगा और यह value क्या हो जाएगी वान अपॉन माइनिस 3a cos square theta into sin theta तो यह value रख सकते हैं हम d theta by dx की जगे तो वहां पर यह value हम रख देंगे तो हमारे पास d2y upon dx square की जो value है वो क्या निकल के आएगी माइनिस सेक स्कुआयर theta into यह value इस d theta by dx की जगे हम रख देंगे तो क्या है आ जाएगा यह वान अपॉन माइनिस 3a cos square theta into sin theta यह निकल करके आ गया है अब हमें पता है यह इसकी value तो निकालनी है लेकिन at theta x is equal to कहां पर निकालनी है pi by 4 पे x नहीं यह theta है theta is equal to pi by 4 पे हमें निकालनी है तो यहाँ पर theta is equal to pi by 4 हम इसमें substitute कर देंगे तो direct answer आ जाएगा हमारा तो d2y यहाँ पे d2y upon dx square at theta is equal to pi by 4 तो यहाँ पे देखो हम direct value रख देते हैं तो minus sec square pi by 4 यहाँ पे बाकी कुछ नहीं है नीचे क्या बच गया आपका 3a minus का तो यह minus से आपका minus cancel out हो गया है यहाँ पे भी और यहाँ पे क्या बच गया है cos pi by 4 का whole square और sin pi by 4 student अब मैं इसको यहाँ पे समझा रहा हूं जो बाकी part है तो आपको पता है sec pi by 4 क्या होता है root 2 तो क्या बन जाएगा यहाँ पे जब यह value है d2y upon dx square की root 2 का whole square upon नीचे क्या हो जाएगा आपका यह 3a नीचे चली रहा है आपका 3a cos pi by 4 pi by 4 की value क्या होती है 1 by root 2 तो 1 by root 2 का whole square into sin pi by 4 की value क्या होती है root 1 by root 2 यह हो जाएगी अब हम इसको calculate कर लेंगे तो यहाँ पे देखिए student जो उपर वाला part